बिहार के उप मुख्यमंत्री Samrat Chaudhary जब सोशल मीडिया साइट पर फोटो डाल करके बिहार के छात्रों को इस बात की बधाई दे रहे थे कि बिहार में अब 200 और मेडिकल की सीटें बढ़ गई, तब पूरे देश में एक और प्रकरण चल रहा था और उस पर वो चू तक नहीं बोलते हैं, उस बात का जिक्र तक नहीं करते हैं। तब हमको लगा कि बिहार के लोगों को यह बताया जाना चाहिए कि ये नेता जो होते हैं सिर्फ क्रेडिट लेने आते हैं, कुछ बिगड़ जाता है तो अपनी पार्टी के खिलाफ या फिर उस घटना के बारे में बात तक नहीं करते हैं। हम ये बात क्यों कह रहे हैं और Samrat Chaudhary ने किस चीज पर एक भी शब्द नहीं बोला, हम आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप Janta Junction देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं Vishal. Social media site Facebook पर Samrat Chaudhary अपने आधिकारिक अकाउंट से एक पोस्ट डालते हैं और उस पोस्ट के माध्यम से बिहार के मेडिकल के छात्रों को इस बात की बधाई देते हैं कि बिहार में अब 200 और मेडिकल की सीटें बढ़ गई हैं, छपरा और समस्तीपुर में 100-100 सीटें बढ़ गई हैं, जिसके कारण बिहार के छात्रों को मेडिकल की पढ़ाई करने के लिए बाहर जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन इस बीच पूरे देश में एक और प्रकरण चल रहा था नीट पेपर लीक का, और उस मामले में Samrat Chaudhary कुछ नहीं बोलते हैं। Samrat Chaudhary को तो छोड़ ही दीजिए, एनडीए के बड़े से बड़े नेता भी इस मामले में कुछ नहीं बोलते हैं, और वो भी तब जब बिहार का इसमें नाम सामने आता है। अब तक 19 लोगों की गिरफ्तारी नीट पेपर लीक मामले में हो चुकी है और कमाल की बात यह है कि इनमें से 14 लोगों का नाम जो है बिहार से है। मतलब 19 में से 14 लोग बिहार से गिरफ्तार होते हैं, बिहार का नाम जो है पेपर लीक मामले में सामने आता है और उसके बाद बिहार के कोई भी बड़ा नेता आकर के इस बात की जिम्मेदारी नहीं लेते हैं या फिर इस पर बोलना भी उचित नहीं समझते हैं। तेजस्वी प्रसाद यादव जो है सोशल मीडिया साइट एक्स पर एक पोस्ट करते हैं और उसके बाद नीट पर बात करते हैं। वो लिखते हैं कि नीट पेपर लीक बहुत गंभीर विषय है, हिरासत में अपराधी कबूल कर रहा है कि पेपर लीक किया गया है, अभ्यर्थी, अभिभावक, विद्यार्थी, युवा सभी चिंतित हैं, पूरी व्यवस्था सशंकित है, पर एनडीए सरकार नख से सिख तक अहंकार में इतनी डूबी है कि देश में परीक्षाओं की विश्वसनीयता की सरकार सरासर अनदेखी करते हुए पेपर लीक के सबूत सार्वजनिक होने, जांच, गिरफ्तारी और साजिशकर्ताओं द्वारा जुर्म कबूलने के बाद भी यह मानने को तैयार ही नहीं है कि नीट परीक्षा में कुछ धांधली भी हुई है। अब तेजस्वी प्रसाद यादव जब ये बात लिख रहे थे तो आप शायद ये बात नहीं समझ पा रहे होंगे कि ये बात तेजस्वी यादव क्यों लिख रहे हैं कि सरकार जो है क्यों नहीं मान रही है, कबूलनामे के बाद भी सरकार इस बात को नहीं मान रही है। दरअसल तेजस्वी यादव भारत के नए शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान के एक बयान को कोट करते हुए इस बात को लिखते हैं, बयान के बारे में इस बात को लिखते हैं। धर्मेंद्र प्रधान जब शिक्षा मंत्री का पद ग्रहण करते हैं उसके बाद नीट पेपर लीक का मामला सामने आता है और उस मामले पर धर्मेंद्र प्रधान एक बयान देते हैं। वो बयान ऐसा था कि पूरे बयान की चर्चा देश में होने लगी थी।
क्या कहा उन्होंने? उन्होंने कहा कि नीट यूजी में प्रश्न पत्र लीक होने का कोई प्रमाण नहीं है। एनटीए यानी कि राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो है, भ्रष्टाचार के आरोप जो इस पर लगे हैं वो बेबुनियाद है। अब आप समझ लीजिए कि 19 लोगों की गिरफ्तारी होती है, 14 लोग बिहार से पाए जाते हैं उसमें, और उन लोगों के द्वारा ये कबूल कर लिया जाता है कि सेम पेपर जो एग्जाम में दिया गया था उन्हीं पेपरों का तैयारी हम लोग करवाए हैं, और उसके बाद भी सरकार इस बात को मानने से साफ-साफ इनकार कर देती है कि नीट का पेपर लीक हुआ है। अब आप समझ लीजिए कि बिहार में जब कॉलेज की सीटें बढ़ती हैं, मेडिकल की सीटें बढ़ जाती हैं, तो सम्राट चौधरी आकर के अपना पोस्ट डालते हैं Facebook पर और उसके बाद लोगों को बधाई देते हैं कि बिहार के लोगों को पढ़ाई करने बाहर नहीं जाना पड़ेगा। लेकिन सम्राट चौधरी या फिर भारतीय जनता पार्टी का कोई भी बिहार का बड़ा नेता आकर के ये नहीं बोलता है कि नीट का जो पेपर लीक हुआ है, जिसके कारण कई छात्रों का जीवन बर्बाद होने की कगार पे आ गया है, इस बारे में एक शब्द नहीं बोला जाता है। आप समझ लीजिए कि ये जो नेता होते हैं वो सिर्फ आकर के क्रेडिट बिटोरते हैं। अगर कुछ गड़बड़ हो जाता है, उनकी पार्टी सरकार में होती है, तो उस पर वो चुप्पी साध लेते हैं। बाकी इस खबर को लेकर के आप क्या सोचते हैं? सम्राट चौधरी, तेजस्वी यादव और धर्मेंद्र प्रधान के इस बयान को लेकर के आप क्या सोचते हैं? नीट पेपर लीक के बारे में आपकी क्या राय है? कमेंट के माध्यम से अपना विचार हम तक भेजिएगा और देखते रहिएगा Janta Junction. बहुत बहुत धन्यवाद।